हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं anil maurya और आप सभी लोगों का स्वागत है golden share market academy में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं DDPI के बारे में। ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, अगर आप शेयर बाजार में जो है ट्रेडिंग करते हैं तो। तो फ्रेंड्स, ये जो DDPI है ये एक नया प्रोसेस है सेबी के द्वारा लाया हुआ, ट्रेडर्स को या इन्वेस्टर्स के काम को आसान करने के लिए। अभी देखो, आपको पता होगा कि जब भी आप शेयर्स खरीदते हो डिलीवरी में और उसको आप दो चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन रखते हो और फिर उसको सेल करते हो, तो आपको पहले यानी 2020 से पहले क्या लगता था, एक POA फॉर्म लगता था, राइट ना। POA फॉर्म साइन करके ब्रोकर्स को भेजना पड़ता था, तब जाके आप डिलीवरी के शेयर्स बेच सकते थे। ये कोरोना यानी 2020 से पहले का प्रोसेस था। फॉर्म सिग्नेचर करके आपको भेजना पड़ता था ब्रोकर्स को, फिर आप डिलीवरी के शेयर्स को बेच सकते थे। उसके बाद एक नया कोरोना के टाइम पे एक नया प्रोसेस आया Tpin करके, राइट, जो है ईडीआईएस करके था Tpin. सो आपको क्या करना पड़ता है अभी, अभी जो है अगर अपने शेयर्स को बेचना है तो आपको डेली बेसिस पे सुबह एक Tpin डालना पड़ता है, सही है कि नहीं, राइट ना। सो आप एक Tpin इंटर करते हो तब जाके आप डिलीवरी के शेयर्स बेच सकते हो। तो क्या होता है, कभी कभार हम Tpin सुबह सुबह डालना भूल जाते हैं मार्केट खुलने से पहले, फिर जब हम शेयर बेचने जाते हैं हमको प्रॉफिट हो रहा होता है, तुरंत बिकता नहीं, फिर Tpin डालने जाते हैं, Tpin याद नहीं है, तो फिर लंबा प्रोसेस हो जाता है, फॉरगेट करो फिर नया Tpin आएगा। सो इसी चीज को रिप्लेस करने के लिए जो है सेबी ने एक DDPI एक नया प्रोसेस लेकर आया जो बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। इसी के बारे में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को नहीं प्रेस किया है तो प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी जो भी वीडियो आए आपको सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स जो है अब चलते हैं हम इस वीडियो के अंदर और जानते हैं पूरी कंप्लीट जानकारी DDPI के बारे में। तो अभी जो आप डिलीवरी के शेयर्स बेचना होता है तो आप Tpin इंटर करते हो। दूसरा चीज है, अगर आप जीटीटी ऑर्डर लगाते हो, राइट ना, अगर आपको जीटीटी ऑर्डर पता होगा तो ठीक है, नहीं पता होता नहीं होगा तो एक जीटीटी ऑर्डर एक ऐसा ऑर्डर है, यानी गुड टिल ट्रिगर इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Good till trigger. सो ये ऑर्डर क्या होता है, समझो आपने कोई शेयर डिलीवरी में खरीदा, और आप उसको बेचना चाहते हो, समझो आपने सात सौ रुपए में खरीदा था और आप उसको आठ सौ रुपए में बेचना चाहते हो। अभी आठ सौ रुपए तो तुरंत आज नहीं जाएगा, हो सकता है हो सकता है पांच दिन दस दिन बाद जाए, लेकिन आप ऐसा चाहते हो कि यार जब ये आठ सौ रुपए जाए तो मेरा ये अपने आप बिक जाए, तो इसके लिए जीटीटी ऑर्डर लगाते हैं। इसके बारे में मैंने वीडियो भी बनाया है, आप वीडियो को देख सकते हैं, मैं लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो जीटीटी ऑर्डर आप लगा दोगे 800 का, जब भी वो 800 पहुंचेगा तब आपका बिक जाएगा शेयर्स। लेकिन इसके लिए डेली आपको जो है Tpin इंटर करना पड़ेगा जीटीटी ऑर्डर के लिए। तो ये एक बहुत ही जो है लंबा प्रोसेस होता है Tpin डेली डालने के लिए, राइट ना, जीटीटी ऑर्डर के लिए। तो इसीलिए जो है, या फिर आप POA फॉर्म साइन करके दे दो, बराबर। तो ये भी एक है, कुरियर करो बहुत जाम जाम हो जाएगा। इसलिए सेबी ने DDPI लेके आया ताकि आपका काम पूरा आसान हो जाए, डिलीवरी के शेयर आसानी से सेल कर पाओ, आप जीटीटी ऑर्डर आसानी से लगा पाओ। तो समझते हैं कि जी DDPI क्या होता है। तो ये जो DDPI इसका फुल फॉर्म है demat debit and pledge instruction, इसका ये फुल फॉर्म है। फिलहाल फुल फॉर्म जान के भी क्या करेंगे। तो अब जो है, अब बात आता है DDPI का। तो बाकी के जो ब्रोकर्स है ये हमसे एक फॉर्म साइन करवा के लेते हैं DDPI का, और वो हमको कुरियर ही करना पड़ता है। लेकिन धान एक ऐसा ब्रोकर है जिसने DDPI को ऑनलाइन किया। ये सबसे पहला, बिलीव करोगे, धान मुझे बहुत पसंद आया। इसने सारे प्रोसेस को बहुत आसान कर दिया, अकाउंट ओपनिंग इजी कर दिया, ऑप्शन ट्रेडर के लिए फीचर्स इजी कर दिया, इसने बहुत ही चीजें आसान कर दिया। तो धान ने एक ऐसा प्रोसेस लाया कि आप DDPI जो है ऑनलाइन कर सकते हो और आपको कोई भी कुरियर या कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, अपने ही डीमेट अकाउंट से कर सकते हो। ये मैं आपको लाइव स्क्रीन दिखाऊंगा कैसे इसको कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट धन में नहीं ओपन किया है तो सबसे पहले अपना डीमेट अकाउंट ओपन करिए धन में, क्योंकि ये डीमेट अकाउंट बहुत ही बेस्ट है, इसके फीचर बहुत अच्छे हैं, राइट। तो अपना डीमेट अकाउंट ओपन करिए, लिंक दे रखा है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाइए अपना डीमेट अकाउंट ओपन करिए। आपने ओपन किया है तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए लिंक, उनको ओपन कराइए, राइट। तो ये उनको बेनिफिट हो जाएगा, धन के जरिए ट्रेड करेंगे तो काफी ये है। और मेरी तरफ से मिलेगा पूरी सपोर्ट, अगर किसी भी तरह का सपोर्ट चाहिए तो वो आपको मेरी तरफ से मिल जाएगा। तो अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। अब ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ देखो लॉगिन का ऑप्शन आता है, लॉगिन पे क्लिक करोगे, अपना आईडी पासवर्ड डालोगे, आपको आईडी पासवर्ड जो आएगा और आपका लॉगिन हो जाएगा। अब चलिए मैंने लॉगिन कर लिया। अब देखो ये मेरा लॉगिन हो गया, यहाँ पे मेरा ये डिटेल्स आ रहा है, डीमेट अकाउंट लॉगिन होके। अब मुझे समझो इसके अंदर DDPI एक्टिव करना है तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आप देखो एक मनी करके ऑप्शन आ रहा है, बस सिंपली आपको मनी पे क्लिक करना है। क्या करना है, देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, home market watchlist portfolio position order money, money पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद, और ये मैं अभी डेस्कटॉप पे बता रहा हूँ कैसे करना है, राइट ना। तो मनी पे क्लिक करना है, वेब लॉगिन करने के बाद अब यहाँ पे आ जाओ, देखो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है DDPI, enable DDPI for fast sale, right. तो इसी के ऊपर हमको ये देखो एरो दिया है, एरो पे क्लिक करना है या फिर इधर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे देखो यहाँ पे आ जाता है DDPI. अब यहाँ देखो enable DDPI for fast sale, अब देखो दिया है यहाँ पे DDPI demat de, uh, demat debit and pledge instruction is a method which simplify stock transfer process to dhan for settlement. DDPI process uh, enables you to place forever sell order for equity, sell your holdings faster. ये देखो forever order मतलब वही जो मैं आपको जीडीटी बताया, sell your holding faster, skip the the need and uh, uh, need to add EDIS pin process every while selling, right. तो ये सारी चीजें आसान हो जाए। अब देखो इसके लिए अभी देखो आप अगर कुरियर करते हो तो आपको सौ रुपए लगता है, राइट। तो इसके लिए यहाँ पे सौ रुपए की चार्जेस लगता है, स्टैम्प पेपर रहता है इसलिए सौ रुपए के चार्जेस लगता है। अब यहाँ पे आपको सौ रुपए पे करना पड़ेगा, pay hundred from my ledger, right. आपको सौ रुपए आपके डीमेट अकाउंट से कट हो जाएगा, तो सौ रुपए आपको अपने डीमेट पे रखना है। तो सौ रुपए अगर आप डीमेट पे रखते हो तो ही ये प्रोसेस आगे होगा। अभी देखो मेरे डीमेट में सौ रुपए नहीं है इसलिए यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा है, राइट। सो जैसे ही सौ रुपए मैं ऐड करूंगा, चलो मैं सौ रुपए आपको ऐड करके दिखा देता हूं। मैं टॉपअप पे जाऊंगा, राइट। अब सौ रुपए हम ऐड कैसे करेंगे, तो यहाँ पे यूपीआई पे आ गया मैं, मेरा यहाँ पे जो भी यूपीआई आईडी रहेगा मैं यहाँ यूपीआई डाल दूंगा और यहाँ से सौ रुपए मैं ऐड करूंगा। तो चलो मैं ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो मेरा पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो चुका है, सौ रुपए ऐड हो चुका है, राइट ना। सो गो टू होम यहाँ पे कर दिया। अब देखो यहाँ पे मेरा इनेबल करके क्लिक हो रहा है इनेबल पे। अब देखो जैसे ही इनेबल पे क्लिक किया यहाँ पे आ, ये हाईलाइट हो गया pay hundred and enable DDPI. So मैं यहाँ पे क्या करूंगा, देखो जैसे ही किया अब बस एक एग्रीमेंट आता है। अब ध्यान से देखो ये एग्रीमेंट, यहाँ पे आपको एग्रीमेंट रहता है आपका कि भैया आप एग्री करते हो process to e sign for DDPI. आपको एक ई साइन करना पड़ता है, यानी आपको क्या करना पड़ता है, एक आधार कार्ड जो है आपका आधार आधार नंबर यहाँ पे लीगैलिटी साइनिंग करना पड़ता है। देखोगे तो यहाँ पे पचास रुपए का ये स्टैंप आता है, राइट। और ये स्टैंप वगैरह ये सारी चीजें आपको यहाँ पे देख सकते हो, आपका ये डॉक्यूमेंट रहता है, बस आपको इसको प्रोसेस कर देना है, राइट। यहाँ देखो प्रोसेस करोगे तो आपका आधार ई साइन पे जाएगा और जो है ई साइन कर दोगे आपका ये DDPI ई साइन हो जाता है। बस सिंपल सा यही प्रोसेस है, आप इसको कर सकते हैं, राइट। सो ये आप कर लीजिए और आपका सेलिंग इजी हो जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, धान के जरिए फटाफट अपना डीमेट अकाउंट open करिए और ट्रेडिंग स्टार्ट करिए, इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करिए, काफी अच्छा प्लेटफॉर्म है और अपना DDPI इस तरह से इनेबल कर लीजिए। तो I hope कि समझ में आ गया रहेगा कैसे DDPI को इनेबल, इनेबल, इनेबल करना है। और, और किसी भी तरह का आपको प्रॉब्लम हो करने में तो मुझे आप कमेंट करके बताइए, या फिर मेरा मोबाइल नंबर दिया है, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। तो फटाफट करना कर लीजिए अपना ये सब। किसी भी तरह का सपोर्ट चाहिए तो मुझे कांटेक्ट कर लीजिए, और किसी भी तरह का वीडियो चाहिए किसी टॉपिक पे तो भी कांटेक्ट आप मुझे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए ताकि हमें मोटिवेट, मोटिवेशन मिलता है वीडियो को बनाने के लिए, और वीडियो को शेयर करिए ताकि मैक्सिमम लोगों को इससे मदद मिल सके। Okay friend, thank you so much. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।